हेलो फ्रेंड्स मैं हर पिंदर को और तुसी देख रहे हूं इंग्लिश विद रूप अज अपा करांगे राइटिंग दे टास्क वान एंड टास्क टू फर्स्ट राइम अपा किता सिगा लाइन ग्राफ ते इक थोनु में सेकंड चाट दस्या सिगा सेकंड टास्क दा करवाया से अपने एक फॉरं ते सिगा ऐसे ठीक है वीज़े स्टूडेंट से ज्यादा फॉरं कंट्री से जारेने स्टूडी कांदे ले ठीक है सो अज जब पहों कंप्लीट करांगे ते उस तो भीना आप आज करांगे बार ग्राफ जिसनों बार चार्ट भी कहने है ठीक है फ्रेंट स्टार्ट कर दें आपा अज दी क्लास् कोशन पड़ो परलां की लिख्या है तचार्ट शोज दा नंबर ओव मुबाइल फोन एंड लेंड लाइन पर हंडर्ड पीपल इन सलक्टेड कंट्री इस किसे कंट्रीज दियां से कुछ सलक्टेड कंट्रीज दस्तिया हूं याने उत्थे दे मुबाइल फोन दे लैंड ल वर भीकर नाशन लाइ रहा वार्ण भार्ण क्योंकर उंका की बिढ़िया हूं याने बार्ण उन्या ठिक है एक या बार ग्राफ ते यत्तिया हूं याने अपनों सलक्टेड जाँ दिया हूं थिखा है कि या एंड लाइंट व्य मुबाइल फोन ओर लां लां लाइन सेमें लोग का दे बिच्छे ठीक है बिच्टी को लिए लैंड लाइन या किन्ने मोबाइल फोन ने लगला कंट्री आपनों दस्यां होई ठीक है जी अपने में फीचर की देखना है क्योंकि इस्ट की आया है नाधा आपनों इयर मैंशन है मलके इकोल ही डाटा देता हुए है ता आ अवर्ल थर्ड बी पी बी टो 3 हुए बी पी टो ओफने अपने कि आया लाइज धिएंगां है में बोला चीक है तना पाइस देविच आप लिखांगे comparison भी comparison जी में हो ना देखे जाएंगे सब तू ज्यादा mobile phones किते ने इटली देविच ते cut landlines भी की ने इटली देविच ने ठीक है जी एक हो गया comparison भी कर दोंगे यहां फिर तुस्य कैसा जो इटली देविच बिल्कुल काट होने landline ठीक है इटली को बिल्कुल cut landlines ने ते जादा के देखोने landlines जे देख्या जाए डेन्मार्क ठीक है सो इस तरह तुस्य पहला highest lowest दास दो इन फीचर्स दास दो फिर major difference दे similarities दास दो ते फिर उस तो बाद की दास दो comparison कार दो इस तरह थोड़े body paragraph ने जड़े complete हो रहंगे हूं स्टार्ट कर दे आप इंट्रो तो इंट्रो की का ने हों दिया हमेशा दसे विए अपने की करना इंट्रो ची कुछ नहीं अपने वल्लो करना पेराफ्रेस करने ठीक है So, हुण अपना लिख्या हुए the chart shows अपनु पता है केड़ा chart है बार The bar chart presents ठीक है? Shows दी जगा अपने लिखता presents The number of mobile phone अपने लिखता the quantity of mobile phones and landlines ठीक है जी? Per hundred people अपने लिखता for every hundred people Per hundred people ते for every hundred people की होगया? Same हुण इनने क्यासी in selected countries ठीक है? हुण selected countries अपने कोलगेडियाने साथ ताहा countries जहां ता तुसी इत्ते लिखता इन seven countries हुण देखो हुण इत्ते की लिखिया है In Canada, the United States ठीक है? इननों होर शॉर्टकट चिकार सागदे से In North America regions ठीक है? American regions आ जुगा वे एकेडे ने North America region ची अंदेने Canada ते US ठीक है? And five European countries जडेने बाकी रहेगी हैं Germany, Denmark, UK, Sweden and Italy एकी ने European countries So इस तरह आपा इसनों short दे विच लिखता यहां फिर simple लिख दो जे नहीं नहीं आपनों हो करना था इनन seven countries ठीक है जी? इस सारह आपने पैरफ्रेस करता ता अपने introduction की बनगी The bar chart presents the quantity of mobile phones and landlines for every hundred people in Canada, the United States and five European countries ठीक है फ्रेंट्स? होन अपने first introduction लिख लिख ली second paragraph बनोना होना होना अपने overall था ठीक है जी? अपना overview देना है मैं लिख है mobile phones are more popular among European regions ठीक है क्यों लिख है मैं क्योंकि जड़े mobile phones ने देखो ना इदर की है ना थी हो काटा है नंबर किने ने काटने बटो की हुंदे जारे ने? इंक्रीज हुंदे जारे ना ता कौन जादा यूज कर रहे है mobile phone जड़ियां है European countries ने जे comparison किता Canada ते US से ना ठीक है कौन जादा कर रहे है बाक्की जड़ियां है European countries ने आपने बना था mobile phones are more popular among European regions वाइल ठीक है वाइल तो बाद हुंद रहे है अपने Canada ते US एक ही कर रहे है ने landlines नो जादा प्रेफरेंस दे रहे है user जादा एह यूज कर रहे है ने ठीक है landlines नो तो आपने लिख दांगे North America has more land phone users बेए की ने इनना कोल जादा कित्तों दा user है एह landline user ने न दोना दे कोल than their cell phone user cell phone एते mobile phone नो लिख या ठीक है बेए नना कोल landline user जादा as compared to केड़ा mobile user ठीक है simple use the phone लोग कांदवार है कित्ते जा रहे है ना सो तुसी इस तरह के नड़ लिख सादू बेए नने लोग की ने अपा simple लिख सादे है भी जर्मनी दे विच एनने phone user है ठीक है एनना landline user है इस तरह तुसी लग-लग sentences बना आ साख देऊ ठीक है एह नंबर अपने ते आंज रखने है बट की देता है ते अपने नंबर ओफ फोन 100 पर पीपल 100 पराग्राफ ने मैं तुन पहला ही दस्याँ ठीक है पराग्राफ ची तुसी की करना है फर्स तुसी हाइस लोएस बीपी बंच हाइस ते लोएस दास दू हाइस ते लोएस दोने दास दो ठीक है मबाइल फोन दा landline दास दू नेक्स्ट तुसी फेर बीपी टू सिमिलारिटीज एंड डिफरेंस दास तू मेजर सिमिलारिटीज होनी जाएगा है यहीं हो है थोड़ा या मेजर होन बिल्कुल सेम जा होवे आस पास जादा ही डिफरेंस होवे ठीक है नेक्स्ट तुसी कंपैरिजन कार दो अपने अकोर्डिंग मलके पैराग्राफ दी लैंथ तुसी देखनी है दो पैराग्राफ इपनो अने जानता है इनना नो हाइस ते लोएस नो कंपैरिजन नाल कठा कर दो ते मेजर सिमलारिटी इस ते ना डिफरेंसे से अलाग कर दो ठीक है जिवे होन अपने देख साथ हैं जे थो नो हाइस लोएस अपना कार लाए भी इटलीच की है सब तो कठा है ठीक है जे होन कंपैरिजन करना है कंपैरिजन किसे किसılanां कैने देनमार्क नाल कorkटा कर दो ठीक है मठड़क है किस देख सा एसावचेम है मोबाईल फोन भी ये लैंट लाइन्ड बिन अहिए इधरी मोबाईल ।ो दे लैंड लाइनस भी comparison कठा ही करना, ठीक है, तो similarities फिर दास्ता सागते हैं, तो से भी same कि इस देविच चाहिए, जो almost same जे है, ठीक है, ए भी अपन की लग रहे है, similarities लग रहे हैं, तो जादा difference दास्तो, जिमें भी तो नू मलके, according to you, जिमें तो नू simple लादा, तो उस तरह संटेंस पना होने हैं, but संटेंस के, same हो नी होना चाहिए, repetition नी होनी चाहिए, so तो से इसले इस नू बना आसा दो, ठीक है, मैं तो नू इक संटेंस बना के दिननी है, highest या lowest है, कोई भी, बाकी तो से खुद बनाने ने, ओके, फ्रेंट्स, होन बाडी पैराग्राफ तो से कितना स्टाट कर साथ हैं, जिमें, होन मैं की कहा है, पहला हाइस ते लोएस तास दो, ठीक है, for example, जिमें, होन लोएस कि दे विच्चे जादा, इटली दे विच्चे है, की ने, लैंड लाइन्स काट ने, ठीक है, बट र हाफ है, हाफ भी की, 40% ही ने, की ने, लैंड लाइन्स ने, 60% मॉबाइल फोन यूजर ने, तो अपक इमें लिख दांगे, इतली ओनली है, जा लोएस नमबर ओफ लैंड लाइन्स, ऑनली यूज किता है, क्योंकि साब्तूं कट है, एक में फीचर है, की फीचर है, भी साब अब तो कट की ने, लैंड लाइन हो और किसे च नहीं है, लैंड लाइन साब तो कट इथे यूज हो रहे हैं, ठीक है, लोएस नमबर ओफ लैंड लाइन्स एड जस्ट ओवर 40 पर 100 पीपल, ठीक है, 40 ने हो, विच इस लेस दन हाफ अफ ओफ दा नमबर ओफ मॉबाइल फोन काईड लैस तो भी हो ने, यह तो की ने, यह तो बहुत ज्यादा कट ने, तो ऐसे तरह तरह तुसे इस देनाल ऑपोजेट लाइन बना साग दे हो, ठीक है, कैनेड़ देनाल, कैनेड़ दे भी अच्की कह दोंगे, तुसे ही, मबाइल फोन की ने, काट ने, बट लैंड ला बन जुगा है, यह तो तुसे गंपैरिजन कारके संटेंस बना साग दे हो, तो ने, नेक्स तरह पैराग्राफ हो, सिमलारिटीस तरह डिफरेंस तरह बन जुगा है, क्योंकि बहुत ज्यादा डाटा इसली थोड़ा, यह नहीं है, तुसे सारी हो लिखने है, बट में में प टास्क वन, जो के तुसी कंप्लीट करना है, इंट्रो ते अपना ओबर्वीव हो चुक्या है, अल्मोस्ट बोडी पेराग्राफ हो चुक्या है, तुसी दूसरा है जेड़ा कंप्लीट करना है, ठीक है, जी हुने इस तो बात आपना कर दे है, टास्क टू, जेड़ा उज अपना अदब जाले राए गया, ठीक है, अपने इंट्रो किती सी हुना, जेड़ा अपना अड्वांटेजिस करांगे, तो एड्वांटेजिस देख दें, की की हुन दिया ने, फॉरं गंड्रीज चु स्टडी का हुन दिया, ठीक है जी, ए अपनी स्टेप्मेंट, ठीक है ठीक है, आपने इंट्रो काफी बच्चा ने लिख के पेज़िस ही ठीक है, अपने अपने इसकाशन करें अड्वांटेजिस से लिखांगे, तो परग्राफ भी तुसे अड्वांटेजिस से बना साथ ही, थोड़े तर डिपेंड करते हैं, ठीक है जी, फॉर्स्ट अड्व जा रहे हों जे थोनों उत्थे दी स्टड़ी वदिया तहां जा रहे हों ठीक है ग्लोबल एक्स्पोजर जानने हो तुसीं के उत्थे जा के थोनों नमा नमा कल्चर नमी नमी लोका ना इंट्रेक्शन वदे फर्स्ट पॉइंट आपा लिखांगे हाई क्वालिटी एज्जुकेशन सिर्फ हैडिंग्स लिखने ने जो तुमी तुनों इतना ऐसे है जो पहला तुसी अपने पॉइंट्स बना ओने ने ठीक है सेकंड ग्लोवल एक्सपोजर लिख सकते हो तुसी ठीक है जी बहुत कुछ नम्य नमा सिखनों मिलूगा है कल्चर सिखनों मिलूगा रफली जैपा पॉइंट लिख दे हैं भी होर कल्चर वारे थोनों पता लगूगा ठीक है नेक्स्ट की है इस दो बाद कल्चर तो भी ना थोनों की है रिस्पॉंसिबल बांच ओंगे ठीक है ज्यादा इंडिपेंडेंडेंट हो जोंगे लाइफस्टाइल थोटा की हो जोगा बहुत बढ़िया होगा ना बैटर लाइफस्टाइल next तो तुसी ओर थोनों की उत्थ जाके हो सकता है ज़े तोसी उत्थ दो काल रहे हो थोनों की हिए यह जिनाल की ने बेस्ट ऑपर्चुनिटीज मेलन गया बेस्ट जॉब ऑपर्चुनिटीज चीक है जी सो इस तरह काफी सारे पॉइंट्स है इस तो इलावा होर भी पॉइंट्स ने ठीक है बट तुसे पॉइंट्स सोच जुरूर लेने हो बट थो नूँ पता निलादा वी पहले नूँ लिखे दो कोई फाइदा नहींगा जी में तो लागता है फॉस्ट पहला राफ बना ले उस तो तुसी चूज करना के फॉस्ट नंबर ते केड़ा पॉइंट आ हुगा जिए अपने फॉस्ट लिख्या पाप जाई में मर्क सदी पहला था यही है ना भी अपना हाई क्वाल सब्सक्राइब तो लिखे जा रहे हैं फिर किया उत्ते जागे तो उन्हों ग्लोबल एक्स्पोजर मिल दा फिर कल्चर वारे पता लागता है इंडिपेंडेंट हो जाने हो ठीक है लाइफ्स्टाइल मल दा है वैस्ट जॉब ऑपरचुनिटी उन्हें इस तो एक अदा पर और किरोजनाल कोई उनी उन्दा क्योंकि फर्स्ट इंप्रैसन जालास्ट इंप्रैस्शन ठीक है सब्सक्क्राइब और पताओसर के किया हाइई quality education मिल दिया ठीक है जी जेड़ा भी इस वीडियो नो फास्टाइम देख रहा है ओ पराणी वीडियो देख साकता है उन्हों पता लग जुगा फारण इंसिट्यूट्स ने जेड़े विद्याले ने या स्कूल ने हो कि कर देने बैटर कोर्सीज ओफर कार देने स्टूरेंश नो दो क्वालिफिकेशन गीन ओपन दा दो चू गेट बैटर जॉब ऑपर्चुनिटीज वेड हाई सालरी ते उन्हों की मिल दिया है बैटर प्राप्त कार देने ठीक है हुण देखो है मैं दोने वाइंट नाल कारते हैं लिंक गारते हैं इक पॉइंट किते लिखता है इक किते लिखता हुण एदे विच में हें पॉइंट छड्डेया नी जॉब ऑपर्चुन्टीज आड़ा विच्ची उन्हों लिंक करके इस तर फिर्स्ट लाइन हो ही तुसी लिख दोंगे विता करके जाने ने बिकॉद अफाइयर एड्यूकेशन स्टेंडर्स इन अब्राट एंड एड्वांस टेक्नॉलजी इन्वार्मेंट स्टुडेंट्स हु स्टूड़ी अब्राट है बैटर जॉब ऑपर्चुनेटीज सही ग या मल्टिनेशनल कंपनीज उनना नों हायर करना चॉण गया चो फॉर एक्जांपल तुसी लिख साथे हूं ठीक है के जड़ा अजकल किया मल्टिनेशनल कंपनीज ने उनना नों ज्यादा है एक्जांपल जरूर देनी हुंदिया ठीक है जैत इन पाइंट्स लिखें तो जो इकदी एग्जांपल जरूर देया करो ऑना बैंश कोरके या इंप्रूफ होन्दा रओं थे आपने आले डारे द धी एग्जांपल देनी है ठीक है अपनी नीeri है के अपनी उध्ड़ां एक्जांपल देनी है ठीक है जोगी इन्धीलिवार होई होए जहां पिछे होई होवे worldwide examples देनी है ठीक है अपने हुन who study abroad have better job opportunities and higher job roles in their hometown ठीक है in their hometown की यह जेड़े बिच्चे मान लोग दोनों study करके लेने एदर job कर दें ताम यह ननों की ने better salary package मेल देने better जाला वदिया salary मेल दिया as compared to native ठीक है हो तुसे इननों दो दोनों तरीक के नाल जी में थोनों सिंपल आदा है अपने अकॉर्डिंगे से changes कार साग दें बस में यह लिंक की में करना है कि में अपने दो पॉइंट्स नों एक चिकारता ते अपना पॉइंट भी जेड़ा किया elaborate भी हो गया ते नाल की हो गया link भी हो गया ठीक है इस हो इतना ही में next point दास दें कितना करना है तेज दें disadvantages तुसी दस नहीं थे तुसी उन्हें नों elaborate भी करना है दो disadvantages नों ठीक है जी होन अपना second ओसी first point second point secondly तो start कार साख दें more over तो start कार साख दें further more तो जो भी तोने suitable आदा है ओना नल कोई फर्क नी बेंदा connectors ने हो ठीक है जी तो अपना दा फर्क जेड़ा main point किया ओ थोड़ा वधिया तरीके ना लिख्या होना चाहिए ठीक है जी होड़ा अपने culture नो explain किता है ठीक है moving to other countries can broaden students horizons मल के ओना नो जे केंदे की ने जडी दुझ्यां countries ने students ने horizon नो improve कर दिया की student horizon की उन्दा wide range of थो नो मिल दियाने choices opportunities मिल दियाने ठीक है जी देगेट exposed to different cultures ओ की कर देने different culture custom as well as gain knowledge about them दुझे culture नो हों देने मिल देने ठीक है interaction हों देना की है उननो knowledge मिल दिया उनना दे बारे सो कुछ नमा सिखन नो मिल दे ठीक है जाद उसे simplest नो हो रकिस तरह के ना लिख साथे हो furthermore the student will get global exposure global exposure मिल दा interaction हों दिया they tend to meet people from diverse cultures and origin ठीक है जी लोग के जडे लग लग cultures थे हुं देने जे नना अपनी interaction मेल देना next does it not only helps them to experience new things के जे सरफ help नी कर दा का दे बिच्छ new things to learn from them but also improves their adaptability level दो चीज़ां जे help कर दा इक ता कि यह नमिया चीज़ां सिखन नो मिल दिया learn कर नो मिल दिया ते adaptability level भी वाज़न दा भी अपने अपने अपनों किस तरह टालना है है मल लगे किद्धा है थोड़े कोल पुल हॉया उसत दा अपने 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 कि में टालना है उसत दे according किद्धा लेदर है किद्धा रेंटस हे नक हुँडनेा लेखेत इस तरही एतर और्ट बनाय आज आग्टकेंट कि अपने को अदर हों किया आही बेद्दा, संटैंस बट्किया थटा संटैंथ , लिंग होना चाहँँद, बेद्धीह में एक पोइंट में जान्हों होभर 죄송 करके होने हैं भी तुसी कितना explain क्यूँगे अपने कोल पॉइंट हुनदय पर टपा explain नहीं कर पौंदया अपना paragraph जड़ा चोटा यह बने कर आना में दो फॉइंट नाली थोटा paragraph एक सिल्टा यह तो तुसी अपने according to line ने जड़ी आड़ी कर साथ हूं काट भी कर साथ हूं ठीक है friends ओके friends अपना next point है ओ है जो भी students जड़े foreign countries बीच जाके ज्यादा responsible की में बंदेने होना की कुछ सिखरनों मल दा की में होना चीज sufficient attitude होना self-sufficient attitude होना ठीक है so में point लिखे studying abroad does not only highlights the learning curve कैंदे सर्फ कल्ला learning curve नो ही highlight नी कर दा learning नी सिख दे कल्ले बट आल्स इंप्रोब्स अ self-sufficient attitude उनना चीकल self-sufficient attitude भी ओंदा ठीक है and also help the student to develop an independent lifestyle ए कादे बिच भी मदद कर दा उनना नो develop current independent lifestyle भी हो किद्दा कल्ले रह सकते ने किद्दा अपनी life नो कल्ले manage कर सकते है किद्दा हो सारे difficulties नो कल्ले ही handle कर सकते ने foreign countries से विच क्योंकि उक्ते हो कल्ले हमने कोई parents नहीं हों देना तो किद्दा किद्दा हो deal कर देने ठीक है for example when a student gets educated in their hometown they do not get a chance to understand how to a life independently केंदे जो दों बच्चा अपने native country दे विच्ची पढ़ दा ता उन्हों कदे वी chance ने मल दा विया ओधी life independently की में हो सा दिया अपने आपकी में responsible बांड सागदा है चीक है and dependence will make them feel very comfortable only in their circle केंदे जीडे dependence होंदे एक कदुझे पेरेंट्स देपेंड़ा फ्रेंड्स देपेंड़ा ओ सिर्फ ओन्हों कम्फर्टेवल कित्थे फिल करों दिया सिर्फ ओ दे सर्कल दे बीच के विच लेके आसादेने सिख सागदेने होर नमिया नमिया चीजां त्योंकि में more responsible बांड सागदेने अगर ओ फॉरन कंट्री दे बीच स्टड़ी कारते ने ठीक है फ्रेंड्स एसी तो टी आज़ी क्लास ठीक है मैं तो अड्वांटेजिस डिसकस कराते ने तुसे इसे दो पेराग्राफ बना साद्यों अड्वांटेजिस ते डिस अड्वांटेजिस तुसे खुद लिखने हैं दो डिस अड्वांटेजिस जो के मेन ठीक है मेन डि शीर करें मेरे चैनल सब्सक्राइब करें बैल आइकसे क्लिक करें के और वाल वाला ली वीडियो से नौतिफिकेशनule आप मिल सकें विडियो दो छाए を їzustand झाल झाल